सब्सक्राइब कीजिए राजदने एजुकेशनल गूरूप पच्कोड या यूटूब चैनल को बेल आइकन दबाईए लेटिस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल एब भी जहिन जहराजदनी कैसे हैं आप सभी मैं हमत कुमार सिंग आप सभी का बाईलोजी मेंटर एक वार फिर से हमारी यूटूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को आज का लेक्चर रहाजम पढ़ने वाले हैं उपास्तिमीन और अस्तिमीन के बीच में क्या जो है डिफरेंस होता है क्या अंतर होता है मैं इस लेक्चर में यह बताऊंगा ठीके लेकिन उससे पहले few seconds के लिए मैं आपको यह बता दू कि हमने previous lecture में क्या study किया था मैंने previous lecture में PC's super class को क्या कर दिया था? स्टार्ट कर दिया था ठीके और इस PC's super class के अगर हम बात करते हैं तो मैंने आपको इसके कुछ एक general characters के बारे बताया था साथ-साथ जो कुछ एक अभी लाक्षिन गुंधर्म होते हैं उसके बारे में मैंने आपको इस particular topic में previous lecture में बता दिया था ठीके उसी topic को आज हम continue करने वाले हैं और आज कर हमार topic क्या है? आज हम पढ़ने वाले हैं कि आखिर और कौन-कौन से characters होते हैं पेसी इस सूपर क्लास में मतलब fishes में ठीक है मचलियों में और यह जो दो प्रकार की जो fishes होते हैं मतलब अस्थिमीन और उपास्थिमीन इन दौनों के बीच में basic difference क्या होता है ठीक है? यह देखते हैं और साथ-साथ आज के lecture में ही मैं इसके general characters को discuss करने के बाद हम 20 important questions जो है complete study कर लिया है already मतलब non coordinate का जो भी particular phylum था 1 to 11 phylum जो होते हैं वो क्या हो चुके है? वो finish हो चुके है ठीक है? उसी पे उपर जो भी important question जो होते हैं मैंने इस lecture में क्या किया है? include किया है हम वो 20 important question को भी क्या करेंगे? discuss करेंगे ठीक है? तो first of all कुछ एक theory का part PC super class के बारे में ठीक है और इसके साथ खुछ एक और general characters को हम क्या करेंगे study करेंगे लेगिन पहले मैं आपको बता दूँ कि हम जो इन दानों की बीच में difference कर रहे हैं इन दानों के बीच में difference का हमरा criteria क्या है? ठीक है हम किस आधार पे हम किस base पे इन दानों की बीच में क्या कर रहे मैं difference कर मैं आपको यह बताने बाला ऑँ ठीक है देखिए मैंने कहा अगर यहां पे जो Vosdefferns की बात कर एंकिया क्या होता है हम यहां पर बात करेंगे कि इसमें जो Caudal Finn present होते है ठीक है यहां पर польз difference का Criteria क्या होगा कि इसमें जो Caudal fins project होते हैं मैं आपको ये बताऊंगा चीक है और इसके साथ साथ हमारा जो next particular base होगा इन दौनों के बीच में difference का वो क्या होगा मैंने का वो होगा फेरिंग्यल गिल्सलेट आप जानते हैं काड़ेट के एटीपिकल करेक्टर उसके जो अभी लाक्षने गुंधर्म होता है उसमें ग्रस्तिये क्लों विदर का पाया जाना मतलब फेरिंग्यल गिल्सलेट का पाया जाना भी क्या होता है एक इन्पोटेंट करेक्टर होता है चीक है उसी को हम यहां पर डिसकूस करते है मैंने काडल फिन्स एंड टैल फिन्स के बाद यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ किसके बारे में फेरिंग्यल गिल्सलेट के बारे में चीक है हम यहां पर डिसकूस करेंगे कि on the basis of number of the फेरिंग्यल गिल्सलेट हम इन दौनों के बीच में जो है किस तरह से जो है के बाद हम यहां पर देखेंगे इनमें जो एक्स क्रिटरी स्टॉक्चर प्रेजेंट होते हैं यहां पर जो भी एक्स क्रिटरी स्टॉक्चर कहने का मतलब जो भी यहां पर उच सर्जन के लिए जो भी संरस्तना है हमें यहां पर देखने को मिलेगी तो उन एक्स क्रिटरी कि कि इसके हम अंते कंकाल के बारे में एक्जो के बात करेंगे और फिर क्या करेंगे बीज मै डिफ раз करेंगे ती का minderकि मेनिंग होता है पुछ्छिय परकार के पखने क्या होता है मैंने यहां पर लिख दिया इसे हम कह सकते हैं पुछ्छिय पखने क्या कह सकते हैं इसे हमने कह दिया पुछ्छिय पखने ठीक है अब यह जो फैरिंगेल गिल्स्तिक होते हैं इसे क्या कहते हैं इसे कहा जाता है इस यहां पर ले रहे हैं हम क्या यहां पे कुछ एक उत्सरजी सन्रसना की बात करें किसकी बात करें अगर हम यहां पे उत्सरजी सन्रसना की बात करें तो हम किस वैसिस पर करेंगे और लास्ट जो मैंने लिया है क्या लिया है यह एक्जोस्केलेटन का मीनिंग क्या होता है इसका Caudle fins के बारे में हम बात करते हैं, अगर इन में पाइजाने वाले Caudle fins के अधार पर इनके बीच में difference की बात करें, तो देखिए, मैंने आपको previous lecture में जब fins के बारे में जो है कुछ एक basic बाते आपको बता रहा था, वहां पर मैंने आपको क्या बताया था, वहां पर मैंने युगमीत परकार के जो पकने हुआ करते थे उसको मैंने dorsal, ventral और caudal में divide कर दिया था और अगर हम especially caudal और tail fin की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या कहा जाता है आप जानते हैं कि इसको भी हम two category में divide कर सकते हैं इसको हम two category में divide कर सकते हैं एक जो fin होता है इसे क्या करते हैं इसे कहा जाता है symmetrical fin क्या करते हैं इसे कहा जाता है asymmetrical fin हम यहाँ पर बस यह बात करेंगे कि अगर यहाँ पर cartilage genius fish के बात करें और bonnie fish के बात करें तो आखिर क्या basic difference होता है जोते हैं इसकी बात करें तो symmetrical fins होते हैं इसी को क्या कहा जाता है मैं लिका इसी को ही कहा जाता है sammeet प्रकार के प्खने क्या कहते है इसे कहते है LOVE asymmetrical कहेंगे लेकिन आप यह जानते हैं कि symmetrical के लिए ही एक word हम use करते हैं इसे कहा जाता है homo circle और यह जो asymmetrical होता है इसे कहा जाता है इसे कहा जाता है hetero circle क्या कहते है अब देखिए अब हम यहाँ पर यह discuss कर लेते हैं कि यह जो symmetrical और asymmetrical होता है इनके बीच में मैंने यह जो बोला है कि आखिर ये symmetrical, summit या homo circle प्रकार के जो fins होते हैं वो किसमें मिलेंगे तो यहाँ पर कहा जाता है कि ये bonnie fish में मिलेंगे किसमें मिलेंगे मैंने कहा ये जो है अमें bonnie fish में दिखाई देते हैं या फिर जो अस्थी mean की अगर बात करें तो अस्थी mean में किस प्रकार के यहाँ पर fins मिलते हैं किस प्रकार के caudal fin मिलते हैं मैंने कहा यहाँ पर सम्मीत प्रकार के मिलते हैं और सम्मीत प्रकार के fins में मैंने आपको क्या बताया था इसको एक diagram समझने की कोशिश करते हैं suppose मैंने यहाँ पर क्या किया किसी भी particular fish को लिया और इसके बारे हम basic में भी है क्या कर चुके है study कर चुके है मैंने का यहाँ पर देखिए मैंने कहा यह जो मैंने fin लिया है यह क्या है symmetrical fin होता है क्यों कि आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि यह दौनों ही particular part की बात करते हैं तो यह दौनों ही part क्या है मैंने का यह दौनों ही जो part होते हैं वो basically क्या होते हैं मैंने का symmetrical होते हैं इनके size को देखें तो वो बिल्गुल एक जैसे दिखाए जाते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम किसकी बात करें hetero circle की बात करते हैं तो इस particular यह जो support की एक्जांपल ने का मैंने का यहां सा एक्जांपल wynखवाए लिए हम एक्जांपमिल मैं अगर सम्मेठ थे मीन में परखें और आस्टी मीन में हम इसा क्या में हम एक्जांपल लेकां पहले हम यह discussed करें इसको क्या कहते है इसे कहा जाता है उपास्ती सपोज मैंने एक इसके Karen part को Represent करता हुआ यहांपर हम देखेंगे कि आखिर यह! इस परकार के जो अगर यहांपे caudal finn आपको दिखाए दे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इन दौनों में ही कितना difference नजर आ रहा है, यह देखिए, मैंने का इन दौनों के जो size हैं वो बिल्कुल भी similar नहीं है, एक जैसे नहीं होते हैं, और इसे क्या कहते हैं, मैंने का इसे कहा जाता है, उपास्तिमीन ज इसके बारे में यहाँ पे इस पेशली यह जो आप देख रहे हैं, सकेंड पॉइंट जो हमारा है, क्या है यह यह फैरिंगल गिल्सलिट के बारे में पढ़ने वाले हैं, कि इसके बैसे पे हम यहाँ पे दौनों परकार के fish जो होते हैं, मतलब काटिरी जीनियस fish और बॉनि कैसे differentiate कर सकते हैं, पहले हम यह बात करें, कि यह जो फैरिंगल गिल्सलिट होता है, आखिर यह किस particular process के लिए, कि प्रकरिया के लिए पाए जाने वाले structure होते हैं, तो मैंने आपको बता दिया, कि यह जो है स्वासन के लिए पाए जाते हैं, किस के लिए, मतलब यह जो है respiration क लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं structure होते हैं अब यहां पर हम किसकी बात करें यहां पर हम इसके number की बात करेंगे किसकी बात करेंगे यहां पर हम इसके number की बात करेंगे number के basis पर हम यह देखेंगे number क्या है मैंने का यहां पर हम किसकी बात करें यहां पर संख्या की बात करे अगर इसके numbers की बैसे पे इन दोनों के बीच में अगर हम difference की बात करें तो क्या कहा जाता है कि अगर इनका number क्या हो मैंने का अगर ये 5 pairs हो कितने हो मैंने का ये 5 pairs हो और हो सकता है मैंने Faningle Gill Slit کے Number के धार पे मैंने कहा हो सकता है कि एक fish में 5 pair होगा एक fish में क्या होगा? 4 pair होगा यहाँ पिछिए Match यह जो 5 pair 5 जोड़ी प्रकार के जो Faningle Gill Slit Sowsan के लिए पाए जाते हैं, वो किस प्रकार के fish में मिलते हैं? मैंने खाएंद हैं तो यहां पर देखिए इन्पोटेंट कंसेप्ट क्या है मैं आपको एक यहां पर देखते हैं एक नोट पॉइंट देखते हैं देखे यहां पर क्या होता है कि अगर हम फैरिंगेल गिल स्लीट की बात करें ना तो यह ग्रस्तनिये क्लों विदर जो हैं एक स्पेशल टाइब के स्ट्रॉक्चर एक विशेष प्रकार के संदस्तना से कवर्ड होते हैं धके हुए होते हैं और उस स्ट्रॉक्चर को क्या कहते हैं देखे मैंने कहा है यह जो फैरिंगियल गिल स्लीट किस्से होते हैं मैंने कहा यह basically covered किसे होते हैं it is generally covered by upper column किसे होते हैं मैंने कहा यह upper column से covered होते हैं और upper column को हिंदी में क्या कहते हैं इसे कहा जाता है है guilt happen क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं of HER जो upper column होता है जिससे यह गिल्ध हापन होते हैं गिल्ध​ तैंगे मिल्गैं यहांपे किलों को रखने वाले स्टक्चर को ऑग defence को हम बात करें किसकी cartilaginous fish की बात करते हैं तो यह जो cartilaginous fish होते हैं इसमें जो operculum होता है वो क्या होता है मैंने का यहां पे जो operculum होता है वो absent होता है मतलब इनके जो pharingal gilsit होते हैं वे uncovered होते हैं ढके हुए नहीं होते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पे अगर किसे की बाद करें यहाँ पे अगर हम bonneyfish की बाद करतें तो bonneyfish जो होता है यहाँ पर जो oper column की बाद करें तो यह जो oper column होगा वो क्या धका हुआ होगा यहाँ पर अफ्कोर्स यहाँ पी जो oper column present है इसे लिए fenangeel whack shirt जो है इस गिल धापन से क्या होता है डखे भी होते हैं तो यहां पर क्या होता है यह प्रेजेंट होता है तो अगर ओपर कुलम यहां पर काटे देजिए हैं फिश में आप देख रहे हैं यहां पर अपसेंट है लेकिन ओपर कुलम प्रेजेंट किसमें वहने का यहां पर बॉ एक तो बने बने इसाइम इसके बारे में हूँ नहीं होते हैं इसके बारे में यहीं हम डिसके पारे में लिक्रिट्री स्कूर्टर के बारे में देखे यही पर हम discuss करेते हैं कि यहाँ पर देखे मैंने इसका जो last base लिया है मतलब इस discussion का वो क्या है X-creator structure है ठीक है देखे हम यहाँ पर बात करने वाले हैं X-creator structure के बारे में ठीक है अगर यहाँ पर X-creator structure के बारे मतलब उच सर्जन के लिए पाए जाने वाले जो भी structure होते हैं इस ड्वेंट इसके बात करते हैं देखे मैंने कहा अगर suppose यहाँ पर फॉस्ट ओफॉल हम cartiligineous fish के बात करें किसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उच सर्जी संदस्तना किसके लिए मैंने कहा किस प्रकार के fish के लिए आप यहाँ पर लेखने लिखा हुआ है cartiligineous fish के लिए मतलब उच पास्ती मीन के लिए उचसर्जी संदस्तना होती है इसे कहा जाता है cloaca क्या कहता है इसे कहा जाता है cloaca ख्लोएका को हिंदी में क्या केते हैं को बारे में हम इससे पहले भी श्ट्टी कर चुके हैं जब हमने आपको SK helementese file में बटाया था और हमने difference देखा था male iskeris और female iskeris के बीजिए में ठीक है अब देखिए तो मैंने आपको वहाँ भी बताया था कि जो मेल इसके रिस है उस पर क्लोएका प्रेजेंट होता है पीनियल सेटी वाले पार्ट को मैंने जूम इन भी किया था माइक्रिस्कॉप से स्टेडी करके उसका क्या व्यू दिखाया था यह भी बताया था आपको फिर मैं देखिए यहां पर कहा कि अगर हम काटिली जीनियस फिश की बात करें तो मैंने कहा यह जो है इसमें क्लोएका होता है जिसे क्या कहते हैं इसे इसे अवसकर दौार कहा जात है लेकिन यहां पर अगर एक स्टॉक्चर की बात करते हैं किसके यहां पर यहां पर हम किसकी बात करें बॉनी फिश की बात करते हैं यहां पर हम गुदा मार क्या कहेंगे हम इसको कहेंगे गुदा मार कहेंगे ठीक है अब देखे मैंने यहाँ पे जो structure आपको बताएं है वो दो special type के structure है आपने देखा कि जब भी हम बात करेंगे जब हम बात करेंगे एनस या गुदा मार की तो यह दो परकार के structure के बारे में आपने देखा लेकिन यहाँ पर देखे एक note point में आपको provide करने वाला हूँ देखे यह क्या है कि especially अगर हम किसकी बात करें especially हम अगर यहाँ पर cartilaginous fish की बात करें किसकी बात करें अगर यहाँ पर cartilaginous fish की बात करते हैं तो cartilaginous fish में क्या होगा मैं आपको यह बता दू यहाँ पर cartilaginous fish जो होता है इसमें cloaca के पास में एक structure present होता है और इस structure को क्या कहते हैं देखिए इस structure को कहा जाता है basically क्या मैंने कहा इसको कहा जाता है clasper क्या कहता है इसे कहा जाता है clasper ठीक है और यह जो clasper है वो एक ऐसा structure है जो किसके पास present होता है मैंने कहा cloaca के पास जो है cartilaginous fish में clasper जैसा कुछ structure दिखाई देता है और इस clasper को क्या कहेंगे मैंने कहा यहाँ पर जो clasper होता है यह किसमे में Help फर्म करता है इस जननगे प्रकरियां में क्या करता है चीक है आपने सब्सक्राइब करता है इन सभी पॉइंट एक्जोस्केलीटन के बारे में भी मैंने कहा यहां पर ऐसा क्यूं है कि काटीलीजिनियस फिश जो है उसको हम कहते हैं ओपास्तीमीं या इसको कहनेυτा सिध मानीजिनियस फिश्ट को बॉटनी फिश क्यों क्यों कहते हैं तो इसका आधार क्या मैं आपको यहीं परीबता देगी मैंने का अगर हम यहां पर अंतयक कंकार की बाद करें या फिर एक्जोएशेटर की बाद करें ठीक है तो यह जो कें से बना हो सकता है मैंने का हो सकता है कि는 अंते कंकाल किसे बना हो मैंने का उपास्ती से बना हो किसे बना हो मैंने का अगर अंते कंकाल उपास्ती से बना हो और हो सकता है कि यह अंते कंकाल किसे बने हो सकते हैं मैंने का अस्ती से भी बने हो सकते हैं यहां पर उपास्ती से भी बने हो सकते हैं और अस्ती से भी बने हो स cartilage जो है वो comal प्रकार के structure होते हैं जब कि अगर bonds की बात करते हैं जिसे अस्ति कहते हैं ये क्या होते हैं hard मतलब बहुत कठोड प्रकार की संरस्ता होती है initial stage में किसी भी particular zeeb में जब उसका भूनी परिविदन होने के बाद के बात कर रहा हूँ तो वो cartilage stage होता है जो आगे west में मतलब adult में change दो करके bond में क्या हो जाते हैं modify हो जाते हैं रूपांत्रित हो जाते हैं अब देखिए मैंने यहाँ पर आपको बताया कि यह जो अगर उप अस्ति से बना हो तो हम इसे क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे cartiligineous fish क्या कहेंगे इसे कहा जाएगा cartiligineous fish ठीक है और यहाँ पर अंपक अंकाल यहाँ पर किससे बने होते हैं अस्ति से बने होते हैं तो इसे हम क्या कहेंगे बताया आप मुझे इसे हम कहेंगे bonnie fish क्या कहेंग हूँ इसके बाद हम further study करेंगे देखिए मैंने आपको क्या बोला हमने यहां पे some basic differences between the cartilaginus fish and the bonnie fish क्या किया consider किया मैंने बताया कि on the basis of caudal fin यह जो है symmetrical भी हो सकते हैं asymmetrical भी हो सकते हैं अगर symmetrical हो तो दौनों ही आपको दिख रहा है यह दौनों ही सिरे जो हैं caudal fin के क्या होते हैं मैंने का यह एक जैसे दिखाइ देते हैं इसे हम homo-sacral भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं मैंने का इसे homo-sacral भी कह सकते हैं और यह bonnie fish में क्या होता है present होता है अगर asymmetrical fin की बात करते हैं तो asymmetrical fin जो होता है basically यह कहां होगा मैंने कहां यह उपास्ती मीन में होता है और इसे क्या कहते हैं इसे heterosectal भी कहते हैं इस diagram मैं आपको रेखने को बिल रहा है कि डॉनों ही series जो है वो एक दूसरे के बिल्कुल भी equal नहीं है इसे लिए क्या कहेंगे इसे उपास्ती मीन कहेंगे देखें यहां पर अगर हम बात करें finagle gills slit की मतलब ग्रश नहीं है clone विधर की तो यहां पर क्या present होता है मैंने का यहां पर सोशन जो है यह finagle gills slit जो है सोशन के लिए responsible है अगर यहां पर numbers की बात करते हैं तो अगर यह 5 pair किसमे होते हैं यहां पर cartilaginus fish में 5 pair होते हैं और bonnie fish में कितने होते हैं मैंने का यहां पर यह bonnie fish में 4 pairs होते हैं note point बताया कि यह जो finagle gills slit होते हैं वो कुछ विसेश प्रकार्ट के structure से ढखे होते हैं इसे क्या कहते हैं इसे ओपर कुलम कहते हैं क्या कहते हैं इसे इसे ओपर कुलम कहा जाता है और यह जो ओपर कुलम होते हैं इसे गिल्धापन कहते हैं वैसे लिए इसकी बात करें तो मैंने का कहां present होगा कहां absent होगा cartilaginus fish में ओपर कुलम नहीं पाया जाएगा ठीक है अब दिखे मैंने का उसका जो फेरिंगल गिलषित होता है उसका जो ग्रशनी एक विदर होते है वो ऐसे वा ऐसली अंगर कवर्ड होते हैं ढटके अवे नहीं होते हैं किसमे उपास्तिमीन में मैं लकिन हम अगर अई स्तीमीन बात करते हैं तो वहाँ पर oberculum present है ठीक है अब देखिए मैंना इसी बेस पर आपको next जो हमारा criteria था वो क्या था वो था x-critical structure मतलब उच्छी संडस्टना उच्छी संडस्टना अगर यहाँ पर cloaca है तो cloaca किसमे होगा cartilaginous fish में अगर anus है तो किसमे होगा मैंने का bonny fish में अब देखिए यह क्लेका के पास ही एक structure present होता है इस structure को क्या करते है मैंने का इसको clasper क्लेस पर कहते हैं और यह जो clasper होता है वो help किसमे करेगा मैंने कहा यह reproduction में क्या करेगा help करेगा किसमें यह जिनन में help करता है तो इसे बात करते हैं तो अंत्य कंका manifest का बना हुआ ऐक्स करकें के इन सब हमें क्या करेक्टर को चुन के साथ यहाँ यहां पर हम रहते हैं। कुछ एक और जैनरल जो होते हैं जैसे हमें पढ़ना है हम यह देखने वाले हैं। देखे अब आपको क्या बताऊंगा कि यहां पे जो अगर फिश की बात करते हैं तो फिश में क्या present होता है मैंने कहा एक विशेष प्रकार के लिए balancing structure जो होता है वो present होता है अब यह balancing structure जो होता है क्या होता है मैं आपको यह बता दूँ मैंने कहा यहां पे संतुलक संस्तना के बारे में बात करने वाले हैं तो यहां पर लिख दिया कि अगर हम किसकी बात करें अगर हम यहां पर balancing structure की बात करते हैं तो यह जो balancing structure होता है वो यहां पर क्या होता है इसे कहते हैं रियो receptor क्या कहते हैं इसे कहा जाता है रियो receptor क्या कहते हैं अब देखो यहां पर अगर यहां पर रियो receptor बोला है इसी रियो receptor को और क्या कहते हैं इसी को ही क्या कहा जाता है हम यहां पर और लिखते हैं यहां पर इसी रियो receptor को क्या कहते हैं इसी को कहा जाता है य Neuromastructurejust Organ भी कहते हैं Neuromast incarnate of rim Neuromect organ के साथ साथ इसको और क्या कहे सकते हैं इसी को कहा जाता है Lateral Lines Cells Organ क्या क्या कहते हैं ये कहते हैх Lateral Lines Sense Organ और ये बहुत जगा important है Lateral Lines Sense Organ जो है Markus जो है Fishes में generally present होते हैं और ये वो structure है जो इनके body को क्या करते हैं balance करने में मतलब उनको संतुलन प्रदान करने में क्या करते हैं responsible होते हैं दिखिए अगर मैंने कहां यहां पर पार्षवियर जो रेखा और sense organ को क्या कहेंगे सम्वेधी अंग कहेंगे पार्षवियर रेखिए सम्वेधी अंग होता है या फिर क्या होता है यहां पर neuromast organ होता है या फिर इसे ही क्या कहते हैं रियो receptor कहते हैं जो कि इसमें संतुलन के लिए present होते हैं किसके लिए मैंने का यह जो है balancing के लिए या फिर balance के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं structure होते हैं अब देखिए इतने सारे point को discuss करने के बाद हम यहां पे एक और special point discuss करते हैं यह भी इसी का ही important point होता है इन सभी point के बाद हम discuss करते हैं मैंने आपको previous lecture में भी थोड़ा बहुत बताया था किसके बारे में मैंने आपो कहा था कि fish में क्या present होता है fish में यहां पे swim blader present होता है क्या होता है swim blader present होता है और इसी swim blader को क्या करते हैं इसी को कहा जाता है air blader क्या करते हैं इसे ही कहा जाता है air blader भी इसको कहते हैं या तो हमने बोला इसे swim blader ठीक है या फे इसे हम कह रहे हैं क्या air blader अब ये जो air blader यहां फे present है ठीक है हम इसकी बात करें तो ये जो air blader होता है ये help किसमें करेगा देखिए ये help मतलब ये सहायता किसमें करता है मैंने का ये तैरने में मतलब swimming में क्या करेगा करेगा ठीक है इसके बारे में थोड़ा बहुत पॉइंट जो है मैंने आपको बताया था प्रिविएस लेक्चर में भी मैंने का यह तैरने में क्या करेगा थाल करेगा स्वीमिंग के साथ-साथ यह कहा और किस पर्टिकलर प्रोसेस में help करेगा यह swim leader तो मैंने का यहां पर यह sometime respiration में भी क्या करते हैं help करते हैं किसमें मैंने का यह respiration मतलब सौशन में भी क्या करेंगे help करेंगे तो यहां पर सौशन में भी सहायक है साथुसेंट ह Minh झाले थे यहां पर कभी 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 गमन में क्या करते हैं सहीता करते हैं देखें लेकिन क्या है कि यह जो होता है कि समय अधे लिंग पर अगर पर अपने body को balance करने के लिए हमेशा क्या होता है हमेशा उनको अपने पकने को हिलाना पड़ता है तैडने के लिए swimming के लिए क्यों क्यों कि उसमें क्या नहीं है उसमें air blader नहीं होता है अब देखिए अगर हम इसी particular point में हम पढ़ें किसके लिए अगर हम यहां पर bonnie fish के इसमें क्या करते हैं यहां पर कहेंगे कि यहां पर क्या present होगा मैंने का यहां पर air blader present होता है यह बहुत ही smoothly movement कर पाते हैं जल्गे सते पर water के surface पर लेकिन यहां पर यह भी का जाता है इसमें पाया जाने वाला जो air blader होता है swim blader होता है वो क्या करते हैं मैंने कहा वो basically archimedes के सिधान के अनुसार इनके body को उत्पलावक बल प्रदान करने का काम किसका है मैंने कहा इसी air blader का है और किसमें क्योंकि यह bonnie fish को present होते हैं तो यह अस्तिमीन में ही क्या करेंगे यह force provide करेंगे इन सभी point को discuss कर देखिए इंपो क्पॉंटर में क्या present होता है कि इसी swim blader में क्या present होता है धकर यहांत इत्विसेश प्रकार का Yogi present होता है इस योगिक को कहते हैं इस योगिक को जो जो High terrorists केफे हैं और ये जो easy class होता है इसका यूज क्या है मेंने का यहомपर का compound होता है किसमें इस earebler मे में लेकिन इस ain glass का जो है अगर हम use की बात करते हैं किसका है कि इसका उपयोग क्या है आखिर ये किस उते चाहता है रहें । भी से किस यह उता का ये खिलोने जो है उसको निर्मान में मतलब ट्वाइज जो है न ट्वाइज मतलब खिलोने के निर्मान में भी इसको काम में लिया जाता है इस परकार के योगिक को खिलोने के निर्मान में ठीक है ट्वाइज को मैंनुफेक्टर करने के लिए साथ-साथ मैंने का अगर हम क प्योरिफिकेशन तो प्योरिफ्केशन में भी क्या करते है इसको हम यूज में लेते हैं इन सभी पॉइंट के साथ यहां पे हमने क्या किया बारे में कौन में 2016 का करना है ये जो resemble होते हैं आप सेंट होते हैं और प्रिजें्ट कीसमें होते हैं बॉणी फिस्ष में प्रिजेंट होते है थीक है हमने यहाँ पे इससे पिशी स्टी साल किलास या ग्सक्राइब कैसे होगा ठीक है हम इन सबी चीज़ों के बारे में देखेंगे और सासाथ मैं आपको इन दोनों ही प्रकार के अस्ती में और उपास्ती में के examples भी बताऊंगा ठीक है तो यह हम study करेंगे next lecture में लेकिन अभी जो हम start करने वाले हैं वो क्या है अब मैं आपको previous जितने भी फाइलम थे नौन कॉड़ डेटा के ठीक है उसके बारे में आपको बताने वाला हूं और हम यहां पे questions discuss करने वाले हैं मैंने आपके लिए 20 important questions जो हैं सूस किये हैं आपको बिल्कुल जो है concentrate होकर के बिल्कुल धान लगा करके क्या करना है सारे answers को क्या करने पिक करने ठीक है तो start करते है questions का तो देखते हैं हमारे पास जो है जो first question है वो कौन सा है ठीक है यह देखिए मैंने कहा अगर हम first question की बात करें है आपके पास दिखाई ज़रा है very first question जो मैंने आपको बता है यह क्या है यह बता रहा है पूछ रहा है कि यह फिर third option है send warm और fourth option क्या है पिकॉक warm चार option आपके पास है जल से जल आप मुझे बताएं कि कौन सा answer जो है आपके पास जो चार option है वो कौन कौन से है मैं वपस बता दू चार option यहाँ पे है discuss करते हैं इसकी answer के तरफ देखिए पहले हमें यह decide करना होता है अगर कोई species कोई अगर पैजाती के बारे में दे दे हम पहले यह decide करते हैं कि आखिर यह किस phylum से आप जानते हैं कि बेलेनों ग्लोसर्स जो है वो क्या होते हैं यह हेमी कोड़ डेटा में आते हैं किस में आते हैं इसको एक और नाम दिया दता है इसे क्या क्यते हैं इसे हम बैसे कहते हैं तंग वाम क्या तेहीं से इसे कहते हैं टंग ओम कहते हैं जो बाहर निकालते रहते हैं और इसी सुभाव को दर्शाने के लिए जो है यहाँ पे इसको tongue warm कहा जाता है लेकिन question क्या है कि बेलेनो ग्लोसर्स जो है इन में से चार option में से tongue warm तो है नहीं लेकिन अगर आपको याद हो tongue warm के साथ मैंने बेलेनो ग्लोसर्स को और क्या कहा था मैंने इसे कहा था एक corn warm क्या कहा था मैंने इसे कहा था इसे ही क्या कहते हैं इसे ही हम एक corn warm भी कहते हैं चीक है अब देखिए हमने यहाँ पे बेलेनो ग्लोसर्स के अलवा एक और example discuss किया था वो secoglossus था ठीक है मैंने hemicorita phylum में ही इस example के बारें बताया था ठीक है और यहाँ पर देखे आपको क्या वालूम चला हमने यहाँ पर two classes भी discuss किये था ठीक है hemicorita में दो classes कौन कौन से मैंने एक बताया था आपको enteronistra के बारे में जिसमें besanoglossus आता है ठीक है और साथ साथ मैंने एक और जो class बताया था वो क्या था टेरो ब्रेंग क्या रेब्डोपलिरा के बारे में आपको बताया था ठीक है तो हमने यहाँ पर besanoglossus में देखा किसका commonly name क्या हो जाएगा चार option में से कौन सा option जो है वो सही हो गया मैंने का यह जो second option है वो ही क्या है a可wn warm है तो मतलब यहाँ पे option कौन सा सही हो गया second option जो की क्या है acon warm होता है बेलिनो गलोस界 का सामाने नाम क्या है इससे कहते है acon warm ठीक है next question हम करने जा रहे हैं किसे प्रिजेंट होता है तिसके आपसे तर्ड नरिया लारवाट सारॢिक यूसार आउसरा में किस आपता अप्षन में तर्ड जल से मुझे बताएं कि आपको आपको कौन सा उप्षन जो है वो सही लग रहा है मतलब torneria larva जो है इन चारो पर्टिकुलर जो ग्रूप दिये हुए है जो phylum दिये हुए है या classes given है उसमें से कौन से पर्टिकुलर phylum या class के member या sub phylum के member में जो है क्या present होता है torneria larva present होता है बिल्कुल straight forward question है मैंने आपको बता रखा है जब मैंने आपको किस के बारे में किस phylum के बारे में बताया था जब मैंने आपको hemicorita के बारे में बताया था इसी hemicorita में आपको कहा था कौन सा larva present होता है मैं देका यहाँ पर जो है एक larva present होता है इसे क्या करते है य यहां पे टॉर्ड नेरिया लार्वा मतलब लार्वल स्टेज यहां पे क्या है प्रिजेंट है ठीक है तो यहां पे हम यह भी बात कर लें किसका एंब्रियोनिक डेबलप्मेंट क्या होगा भूर्णिय परिवदन आप सबी को पता है एंब्रियोनिक डेबलप्मेंट जो होग सीधर ही आपको decide करना होता है कि towner या larva जो है वो किस phylum में present होता है ठीक है, हमें तो euro chordate, vertebrate और cephylo chordate के बारे में discussing नहीं करना है, क्यों? क्योंकि यह सब ही जो होते हैं, euro chordate जो होते हैं, vertebrates होते हैं, cephylo chordate होते हैं, यह सारे chorda phylum में discuss करते हैं, लेकिन आपको पता है, hemi chorda तो यहां पर लारवा कौन सा है मैंने का टॉड नेरिया लारवा अब हम लीड करने जा रहे हैं नेक्स कोईशन के तरफ कोईशन नमबर थोड देखिए क्या है पहले हम इस्टोटल लालटेंट मैंने आपको इसमें हिंदी में बताया था अरस्तू का लालटेंट जो कि एक किस प्रकार का स्टॉक्चर होता है मैंने का यहां देखे लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है मैस्टिकेट्री एपार्टस क्या लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है मैस्टिकेट्री एपार्टस एक मतलब यह मैंस्टिकेट्री एपार्टस क्या होता है पहले मैं आपको यह ए लिया गया है किसे ostrich Jackson से लिया गया है Mexican का meaning क्या होता है यहां पर क्या होता है चबाना होता है और the meaning क्या है मतलब परभिभूर वह स्ट्रयड двух जैसा कूछ प्रप्षोच्छ जिसे क्या कहते है अरस्तू का कोन के नहीं चरह यह और लास्ट ऑप्शन क्या है फोर्थ ऑप्शन क्या है सी एनिमॉन चारों ऑप्शन में से आप जल से दल मुझे बताएं कि ये मैस्टिकेशन मतलब चबाने के लिए या फिर इसको हम ये कहें भोजन के अंतर ग्रहन के लिए पाए जाने वाले एक जो स्टॉक्टर होता है अरस्तू का लालतेन या एरिस्टोटर लालतेन कहते हैं आखिर ये कौन से मेंबर में प्रेजेंट होता है विकुल स्क्रेट फॉर्वर्वर्ड ही कोशन है हम वन बाई वन सभी मेंबर की बात करेंगे देखिए हम यहां पे अगर किसकी बात करें फर्स्ट ऑफ आफ और सी इसे बात करें यहां पर सी अर्ची जी होता है इसे क्या केते हैं स्ट्वन इसे ही इककाइनिंस क्या कएते यह होता है और किस वर्ग में आता है मैंने कहा यह above किस बाता है अगर यह देखिं कि practically यह किस फाइलम में हो बताया था जब मैंने आपको इकाइनो डर्मेटा फाइलम बताया था ठीक है एकाइनो डर्मेटा फाइलम में जब हमने क्या डिसकस किया था यह एक जो वर्ग होता है एक क्लास होता है उसी का जैसे क्या क्या क्यते हैं इसे क्या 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 क्यते हैं इसे इकाइनोइडिया क्यते हैं तो इसी पर्ट स्टुक्शर्स होते हैं यहांने बोजन के अंतर ग्रहन पाए बोजन्स में पाए जाने वाली होते हैं प्रिटल स्टार या भंगूर तारा लेकिन आपको मैंने वहां पर एक नोट पॉइंट प्रवाइट किया था कि एरिस्टोटल जो लाल्टेन होता है वो केवल एक ही वर्ग में पाया जाने वाला अभी लाक्षनिक गुंदर्म होता है और वह वक कौन सा होता है इक नोट या क्या पूछ रहा है कि टिक मार्क दरॉंग मैच मतलब चार ओप्षन जो है मिलान वाले हैं मैचिंग वाले को सिख रहे हैं कि particular matching वाले column बने हुए हैं, एक column में particular ये character दिया हुआ है, और एक species का नाम दिया हुआ है, first column में, second में दिया हुआ है, आपको क्या classes given है, आपको बस ये पैचानना है, कि यहाँ पे कौन सा column miss match है, miss match का मतलब wrong answer कौन सा है, force देखिए, force देखिए, यहाँ पे क्या है, आपसे प बिलोंग करता है, third option है, C archin जो है, वो ekainoidia से बिलोंग करता है, और उसके बाद जो last option है, question number four का, जो fourth option है, वो क्या है, C cucumber जो है, वो asteradia से बिलोंग करता है, ठीक है, चार option है, आपके पास, चारों में से आपको ये पैचानना है, कौन सा गलत मिला हुआ है, मतलब wrong match के ब answer नहीं दे सकते, पहले सोचना परेगा, logic है यहां पर, पहले आपको सोचना परेगा C lily, मतलब सोचते हैं कि C lily के बारे में हमने कहां देखा था, यहां पर first of all ये देखें, जितने भी members आपको दिख रहे हैं, वो किस phylum के लग रहे हैं, ये classes जो है, वो किस phylum के हैं, तो first इसे हम कहते हैं, ये जो एंटीडॉन होता है, वो किस class में आता है, मैंने कहा, ये क्या, ये क्राइनोडिया में आता है, बिल्कुल सही है, ये तो आता है किसमें, क्राइनोडिया में ही आता है, लेकिन मैं आपको ये बता दू, question हम से, ये पूछ रहा है, कौन सा correct match है, ये पूछ रहा है, कौन सा wrong match है, miss match पूछ रहा है, ये तो बिल्कुल सही है, चीक है, तो ये option तो कभी नहीं हो सकता, अब हम second option की बात करते हैं, बिटल स्टार, बिटल स्टार को जो है, क्या कहते हैं, इसको कहा जाता है, भंगूर तारा, या फिर इसी को क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं, offiotherics, क्या कहते हैं, इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है, offiotherics, और ये जो offiotherics है, भंगूर तारा है, उसके लिए आगे जो classes के name given है, वो क्या है, offiotherics बिल्कुल सही है, तभी तो हम कह रहे हैं, offiotherics, this particular class में आता है, भंगूर तारा जिस class में आते हैं, उसे क्या क 시 Vergleich र समूदरी अब ही हमने धोड़े देर पहले जो कुरियर्स करीशन था उसमें भी अमस्केस किया था कि जो सी अर्चीन जिसे क्या करते है इसे ही करें इसे कहा जाता है और यह जो होता है किस क्लास के member होता है मैंने का यह इकाइनोईडिया का होता है किसका होता है इकाइनोईडिया का होता है चीक है मतलब यह भी क्या है यह starting के तीनों ही correct match हो गए question पूछ रहा था कौन सा wrong match है चीक है आप देखिए यहाँ पर obviously बाते fourth option ही मुझे सही लग रहा है आप देखिए य यह जो है basically किसका common name था हमने यहाँ पर एक example पढ़ाता है अगर आपको याद हो हमने यहाँ पर पढ़ाता हौलो थूरिया के बारे में चीक है यह फिर हौलो जो थूरियन्स होते हैं हौलो थूरिया या फिर हौलो थूरियन्स जो एक species होता है इस particular phylum का एक कायों डर्मेटा phylum का इसी को क्या केते हैं सी cucumber केते हैं और यह जो सी cucumber होता है वो किस का particular किस class से बिलोग करता है तो basically यहाँ पर तो लिखा हुआ है остeroidia. और यहां पर क्या यह सही है क्या? मैने का नहीं, बिलकुल यह सही नहीं है, मैने का यह wrong match है क्यों? kaos diec na? y contributed hollow thuroidia. क्या कहते हैसे? ये इसे कहा जाता है। तो यहाँ पे कौन सा wrong match वाला हो गया मैंने का यह जो fourth option दिख रहा है जिसमें match किया हुआ है किसका किसके साथ मैंने का C cucumber को जो है esteroidia में बताये गया है वो तो क्या है मैंने का यह wrong match होता है हमने हर option को individually separately discuss किया है क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर कोई option ठीक है तो यहाँ पे पहले यह भी देखना होता है उस correct option से पहले आप जो है बाकी के जो third three options होते है उसको भी analyze करें कि आखिर यह गलत की होई सीधे question next question की और बढ़ते है question no.5 क्या है पहले हम इसको read करते है क्या पूछ रहा है हमसे यह question यह बोल रहा है कि member of echinodermata has a specific system which is not found in the other phylum and it is यह पूछ रहा है कि member of echinodermata echinodermata जो sang है इसमें आने वाले जितने भी सदश्य होते हैं उसमें एक special type का system present होता है तंतर पाया जाता है जो किसी दूसरे phylum में नहीं पाया जाता तो वो तंतर कौन सा है चार option है आपके पास देखते हैं कौन कौन सा option है canal system चिक है पहला क्या है canal system second option है water vascular system third option क्या है respiratory system और fourth option क्या है reproductive system चारो option में से आपको कौन सा जो है सही लग रहा है जल से जल आप अपने answer को pick करें बिल्कुर straight forward question है और बहुत ज़दा important भी है इन नौनों ही options में आपको confusion नहीं होना कौन सा option first option और second option क्यों तो कि ये canal system मतलब water canal system दिया हुआ है और यहाँ पी क्या है water vascular system सिदे आते हैं इसके discussion पे हम इसको discuss करते हैं हमसे कौन से phylum के बात की रहे है हमने कहा कि यहाँ पर जो हम phylum देख रहे है यह कौन सा है यह है echinodermita कौन सा है यह echinodermita है ठीक है लेकिन इससे पहले एक और phylum के बारे में मैं आपको बता दूँ कि जब हमने पढ़ा था sponge के बारे में किसके बारे में sponge के बारे में sponge को ही क्या कहते है sponge को ही कहते है polyferrati आपको जो है इन सब ही आने वाले जो आगे के phylums है उसको पीछे वाले backward वाले phylum के साथ connect करना आना चाहिए ठीक है तुकि options में ऐसे बहुत कम chances होते है कि किसी particular एक ही phylum के character दिये वे हो option में क्या होगा चारो option में चार अलग-अलग phylum के character देते हैं कई बार है न तो आपको वहाँ पे differentiate करने के लिए इसको interconnect करना आना चाहिए इनका interconnection जो है आना चाहिए different type के phylum के characters के बीच में ठीक है अब देखिए मैंने का अगर यहाँ पे sponge और porifera की बात कते है तो यहाँ पर भी एक system present था जिसे क्या कहते हैं जिसे कहते हैं WCS मतलब water canal system क्या कहते हैं इसे इसे कहते हैं water canal system कहते है मतलब इसे क्या कहा जाता है जल नाल तंतर तो यहाँ पे देखिए यह canal system क्या है यही नाल तंतर को represent करता है किस के लिए होता है मैंने कहा यह जो है H2O के लिए होता है मतलब यहाँ पे H2O जो है वो conduction सो करता है और यह जल नाल तंतर जो है वो particular क्या होता है Water Vascular System होता है यहाँ पर होगा जल समवहनतंत होता है किस में मैंने कहा यहाँ पर अगर किसी बात करें यहाँ पे Kyon Dermeta के members की बात करते हैं तो उसमें Water Canal system नहीं होता है होता है वाटर वैस्कुलर स्टम होता है जो किसी दूसरे फाइलम में नहीं पाई जागा इसका एक special character होता है ठीक है? यहां पर देखिए अगर यहां पर सीद है Water वैस्कुलर सिस्टम के फंसन के बारे में भी आपको बताये था Water उटरuest के बार मैं अभी आपको बताए था कि कि यह था है कि इसके डौर्शाल सर्फेस पर क्या होता है मैंने कहा एक special type के नलिका present होता है झिसली नलिका केते हैं स्टाइग ऊप si Liep cycling के साज़ा कि से सीधे आता ही वो क्या है basically सही answer है जो यहाँ पे इस question से बिलॉंग करता है लेकिन मैं आपको इसके function के बारे में भी यहाँ पे बता दूँ क्योंकि detail study कर रहे हैं यहाँ पे function देखें तो function कौन-कौन सा होता है मैंने का यहाँ पर यह food को capture करने के लिए भी क्या होते है responsible होते हैं मतलब जो है भोजन को collect करने के लिए उसको एकत्रित करने के लिए क्या होते है responsible होते हैं इसके साथ साथ जो next यहाँ पे इसका function होता है यह होता है food का injection क्या होता है यह होता है food का injection मतलब यह भोजन के अंतर गहन में भी help करते हैं इसके साथ साथ यहाँ पे sometime यह किसमें help करेंगे respiration मे किसमें help करते हैं मैंने का ये जो है excretion में help करते हैं किसमें excretion में लेकिन इन सभी function के अलावा जो सबसे ज़्यादा important और main function जो होता है वो क्या होता है मैंने का main function होता है locomotion क्या होता है अगर यहाँ पे locomotion की बात करें गमन की बात करते हैं तो गमन जो है, बैसेकलि अगर लोकोमोशन की बात करते हैं, तो यहां पे इस प्रकार की कारी होता है, वो मुखे रूप से जल, समवहन, तंतर जो है। अगर क्या करता है, प्रदर्शित करता है, ने आपको Echinodermita Phylum के बारे बताए था ठीक है सदलते हैं सीधे next question के तरफ question number 6 क्या है देखिए पहले हम read करते है question number 6 क्कों सा है question पूछ रहा है कि respiratory organs in the mollusk are यहां पूछ रहा है mollusk किसको कहेंगे mollusk कहेंगे जो भी molluska phylum के जो members होते है उसके mollusk कहेते है या molluskans कहेते है अब देखिए mollusk जो होते है उसमें सौशन के लिए पाए जाने वाले जो structure होते हैं वो कौन से होते हैं यह पूछ रहा है देखिए चार option है सीधे यहां पे बहुत simple से option है फर्स ओप्शन है टिने जिया कमेंट बॉक्स में सीधे यहां पे आंसर पे आते हैं कि सौशन यहां पे सौशन के लिए जो अंग होता है mollusk का फाइलम में वो कौन सा होता है सीधे ही यहां पे डिलेक्ट टिक कर रहा हूं यह कौन सा होता है मैंने आपको बताया था कि अगर यहाँ पे मॉलसका में हम किस मॉलसकंस की बात करें अगर हम यहाँ पे पहले जलिये मॉलसकंस की बात करें किसके मैंने कहा अगर यहाँ पे जलिये मॉलसकंस की बात करें तो जलिये मॉलसकंस में क्या होता है tinidia present होता है tinidia कहां present होता है मैंने का tinidia जो है इनके mental cavity में जो परवार गुहा है न वहाँ पर क्या होते हैं tinidia present होते हैं और मैंने आपको एक snail का hypothetical diagram बता के इसको explain किया था और mental cavity में present होते हैं और ये टीनिडिया होते क्या हैं मैंने का ये जो टीनिडिया हैं वो basically गिल जैसे structure होते हैं जिसे क्या करते हैं ये जो गिल होते हैं वो कैसे होते हैं मैंने का ये पंक नुमा होते हैं विंग लाइक होते हैं पंक नुमा गिल present होता है जो कि किसमें help करता है म बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि यह तो के बने आपको कहता है अगर किस तर्फ और करें यहлей परुंस प्रकार का जाल की especially किसके बारे में अगर यहां पर question आपसे पूस्ता कि इस थलिये प्रकार के मुलसकन में क्या होता है तो यहां पर answer होता हमारा क्या answer होता पल्मोनरी से क्या होता यहां पर क्या present होता है पल्मोनरी से प्रिजेंट होता है ठीक है तो हमारा सीधे answer कौन सा हो गया टिनीडिया अंसर जो हमारा हो गया, सही हो गया, करेक्ट हो गया कि यहां पे सोषन अंग जो है मॉलसका में जो पाये जाते हैं वो क्या होते है, टिनीडिया होते है ठीक है? नेच्स क्यू Unoigmat क्यों लीड करते हैं क्यों नमर्स सेवन है यहाँ पे ले मिली ब्रेंखिया ठीक है और यहाँ पे जो third option है वो क्या है बॉत अपदे एबो और यहाँ पे फोर्ट option क्या है नन अपदे एबो ठीक है सीधा सा straight forward question है आपको बस बताना है पिली साइब पोडा जो है basically यह class होता है ठीक है और इस class के बारे में हमने study कर रखा है और यहाँ पर जब हम किसके बारे में जब molluska का classification देखते हैं तो मैंने आपको वहाँ पर बताया था पिलिसाइपोडा के बारे में सीधा इसका अंसर है क्या मैंने का यहाँ पर बायवालबिया है और इनके वालब की संख्या कितनी होती है दो होती है इसलिए इसे क्या केते है मैंने का बायवालबिया केते है जहाँ पर बायवालब का मतलब क्या होता है टू होता है अगर यहाँ पर हम किस class की बात करें यहाँ पर तो हमने यह पिलिसाइपोडा की बात किये लेकिन यहाँ पे अगर हम किस class की बात रहे हैं यहाँ पे अगर question gastropoda के बारे में आता तो gastropoda में कितने वाल्ब होते हैं मैंने का यहाँ पर केवल एक single वाल्ब होता है यह क्यों होते हैं और three का party यह कौन होते हैं पिली साइपोडा के जो भी member होते हैं ठीक है सीधा सा straight forward इसक से कहा जाता है मैंने का यह जो है इसे बाय वाल्बिया भी कहा जाता है next question question number eight की तरफ लीड करते हैं question number eight में क्या पूछ रहा है यह बहुत जदा important question है यह double star लगाने वाला question है यह क्या है कि ink gland occurs in मतलब यहाँ पी पूछ रहा है कि स्याही गरंथी जो है किसमें पाए जाते है चार option है आपके पास चारो member दिये हुए है कौन से हैं मैंने का एक तो है क्या एफिनियोरिया ठीक है सकेंड क्या है सिफेलो पोड़ा फिर थर्ड option है गेस्टो पोड़ा और फोर्ट option क्या है पिली साइपोड़ा चारो classes के name given है आपके पास और चारो classes में से आपको जल से ज पास है फिर सोचे कि कौन सा member है और उसमें स्याही ग्रंथी का काम क्या है यह सारे जो है question को आपको इसे इंटर लेट करके बताना है चारो option में से सीधे हम discussion पर आते हैं कि आखिर कौन सा जो है इसमें सही होना चाहिए पहले हम बात करते हैं यहां पर कि इसे कहा जाता है स्य क्या ही ग्रंथी कहते हैं जब मैंने आपको किस के बारे में बताया था जब मैंने आपको सिफेलो पोडा के बारे में बताया था जब मैंने आपको मॉलस्का फाइलम पढ़ाया था तो वहां पे सिफेलो पोडा एक क्लास था ठीक है और इसी सिफेलो पोडा क्लास में क्या ह के बारे में हम यहां पे जब यह से लो पोड़ा अक्रमन और सुव्म की सुरक्षा के लिए पाय जाने वाले फॉणुजर्भी यहां पे जैसे के लिए पाय जाने वाले ठीक है लेकिन यहां को बेसे लिए defense के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं structure होते हैं अब सीधे layout करते हैं हमारा सीधे answer क्या हो गया question 8 का जिसमें क्या present होता है यहां पर स्याही ग्रन्थी present होती है सीधे comment 8 के बाद question 9 के तरफ़ advance 9 कि तरफ लिड करते हैं मैंने का apple snail is the common name और सीधा बहुत सिंपल सा कुछन पूछ रहा है कि यह जो सेव घूंगा जिसे हिंदी में कहते हैं एपल स्नेल जो कहते हैं यह किसका कॉमन नेम है किसका सामानिय नाम है चार आप्षण आपके पास दिया हुआ है यह चार आप्षण कौन से हैं मैंने का फॉर्स्ट होता है यह किसका कॉमन नेम होता है यह पूछ रहा है हमसे चार आप्षण में से बिल्कुल आपको जो सकेंड ऑप्षण दिख रहा है स्टेट फॉर्बर कॉशन है सोचने वाले कोई टाइम ही नहीं लगना चीज़ कॉशन में बहुत जैदा सिंबल कॉशन है सीधे हम बात कोई नमर 10 हमसे पूछ रहा है कि और ऑफ बahnar जो होता है मतलब इक परकार के उस्ट सर्जन पाय जाने वाले स्टक्चर होते हैं मतलब एकस्प्रेशन के लिए रिस है और गन औ बोज़ानस इसके बारे में मैंने आपको किस वायलम है यह चार उप्शनदये विए आपको बताना है किन चारों में से और गन और गन करता है किससे रिलेक्टेड होता है। देखिये चार कोडेटा सकीन ऑप्षिन यहां पर कैन डिर्मेटा थे क्या option है third है एनलिडा और fourth option क्या है मौलस का चीक है चारो option दिए वें चारो phylum है आपको जल से जल मुझे बताना है कि यहां पे organ और बोजानस जो है यह एक परकार का उत्सरजी से अनुस्ता है मैंने हिंट भी दे दिया आपको यह क्या है एक्स्क्रीशन के लिए पाए जाने वाले स्टॉक्चर होते हैं और चारो option में से कौन सा सही है देखिए सीध्या साई इसका answer होना चाहिए लेकिन उससे पहले हम discussion करते हैं पहले कि यह organ और बोजानस क्या होता है देखिए जैसा कि अभी मैंने आपको कहा कि यह जो है क्या होते हैं यह एक्स्क्रीश टॉक्चर होते हैं मतलब यह क्या है उत्सरजन के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं मैंन इसको मैंने का इसी को कहते हैं क्रैप्स ग्लेंड भी कहते हैं और इसी के साथ साथ इसे और क्या कहते हैं इसे पेरिकार्डियल ग्लेंड भी कहते हैं क्या कहते हैं इसे पेरिकार्डियल ग्लेंड भी कहा जाता है चिक है आप देखो मैंने यह सभी तरह के जो ग्रंथी के ब बताय था मेंने आपको basically किस phylum में बताया था किस संग में बताया था हमने जब पढ़ा था mollusca में मैंने उच्सरजी संसनाओ के बारे में पेरिकार्डियल ग्लेंड, क्रेप्स ग्लेंड, औरगन और बोजानस इनके बारे में क्या किया था एक्स्प्रेंड के तो तो आंसर क्या हो गया हमारा इस question का question number 10 का answer क्या हो गया यहां पे molluska phylum हो गया सिधे यह lead करते है question number 11 की तरब question number 11 क्या है पूछ रहा है, octopus के बारे में question आया हुआ है यहां पे octopus का common name आपसे पूछ रहा है कि octopus is commonly called, octopus जो है उसको क्या कहा जाता है सामानी रूप से, उसका सामानी नाम क्या होता है चार option दिये हुए है, बिल्कुल simple सा question है मुझे question read करने, इसके option read करने की भी अवशक्ता नहीं पड़ेगी बिल्कुल simple सा है, first क्या है, cuttlefish, second है devilfish और third जो है, hagfish और यहां पे silverfish भी दिया हुआ है ठीक है, देखिए, सिधा सा answer है, इसे क्या कहते है octopus को, octopus पहले किस class का member होता है सिफेलो पोड़ा class, क्या क्या कहते हैं साइफोनो पोड़ा क्या कहते हैं, सीधे सके और क्थिया था इसका common name क्या होता है, मैंने क्या यह जो second option है जिसे क्या कहते है, devilfish मत Elder Victusinking सीधे से ते स्टेट लिए ते स्टेट फ़र्वर से स्ट क्वेशन था कोन्हीं केprogram का कॉमन नीम होता है डेविल फिस होता है जुर्धे है आप देखिए नेक्सly अम्य दरीट करते है है節iaa लेक्स करण से उत्पाद होता है वो basically कौन से species के तुरू जो है produce होते हैं उत्पादित किये जाते हैं चार option है first option है ant, second option है यहाँ पे honey bee और third option क्या है locust और यहाँ पे fourth option क्या दिया हुआ है all ठीक है आपको बताना है कि यह जो wax है मैं वो किसके द्वारा mainly produce किये जाते हैं देखिए मैंने आपको सीधे से जब मैंने आपको insecta class के बारे में आपको बताया था वहाँ पे इसको discuss किया था मैं मित करता हूँ आप सभी ने अपने answer क्या कर दिया होंगे लेफ्ट कर दियोंगे यसीदे पूछ रहा है wax के बारे में wax को क्या कहते हैं इसी को हम कहते हैं mom ठीक है और यह जो है primary product किसका होता है आप जानते हैं honeybee का होता है हनी बी के बारे में मैंने आपको किस क्लास में बताया जब मैंने आपको इंसेक्टा क्लास बताया था किसके बारे में जब मैंने आपको इंसेक्टा कोई क्या कहते हैं आपको बताये था किसके प्राइंर क्या होते हैं जो यह एक्सक्राइब या फिर यह जो इक्छ배 शानी भी उटा-ईसका मोम होटा ईस इसे और आगा Ama हम हनी की बात करें तो हनी क्या होता है नियुक्स कुछ बात करें कि अध्म होता हैं उसका सका οशैंब थार्टीन के दरफ लीड करते हैं कोशन नमर 13 कौन सा है देखे पूछ रहा है कि क्रैब एंड प्राउंट यह दो इस पेसी दिये होए है यह कौन से क्लास से भी लौग करता है चार क्लास आपको ओपशन में दिये हुए है कौन क्वाइब क्लास है इंसेक्टा सब्सक्राइब है डिपलोपोडा, थर्ड क्या है क्रिस्टेशिया और लाश्ट क्लास क्या है एरेक नीडा ठीक है इन चारो आप्शन में से आपको जल से जल मुझे बताना है कि कौन सा ऐसा क्लास है जिसमें ये स्पिसीज जिसे हम क्रैब के रहे हैं या प्राउन के रहे हैं वो सम्बंदित है रिलेटिड है जल से जल मुझे बताएं कि कौन सा ऑप्शन जो है आपके most appropriate answer लग रहा है सीधा सा straight forward question है ये कि आपको बस सोचना है कि पहले कौन से हम फाइलम की बात करें फिर आपको सोचना है कि यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आना चाहिए ठीक है देखें यहाँ पर सीधे यह बात करते हैं कि यह किस in Luckily member के बारें मैंने कहा यह अगर हम किसकी बात करें Orthopode कि किसकी बात करें यहाँ पर orthopoda की बात करें ठीक है और फिर पराउन में में जब मैने आपको कौन सा क्रस्टीशा क्लास पुड़ाय था क्रस्टीशा के différentes मेंबर के था कि क्रभ होते यह क्राइब होते हैं यह क्रवी से केकडा कैते हैं या इसे कैंकर के ती Cancar का यह जाए यह किया वर यहां पर को दूस्या क्राइब कर आता है उडाय ओंन और fringe method कि Amy सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है आपके पास फॉस्ट ऑप्शन है यहां पर ममेलिया और फॉर्ट ऑप्शन क्या है यहां पर क्रिस्टेशिया के बारे में बिल्कुल स्टेट फॉर्वर्ड फैक्चुल कॉशन ही पूच लिया है इसमें सोचने की बिल्कुल जरुतनी यह लॉजिकल कॉशन है नहीं सीधे यह आपका अंसर ना चीए कि अगर हम जब भी लार्जेस्ट फाइलम की बात करते हैं तो होता है और्थरोपोडा का ही क्लास है जिसे क्या कहते हैं हेक्जापोडा या फिर इंसेक्टा कहते हैं क्या कहते हैं मैंने का इसे कहा जाता है हेक्जापोडा या फिर इंसेक्टा कहते हैं तो यह हमरा आंसर क्या हो गया इंसेक्टा और हेक्जापोडा एनिमल किंग्डम का वो बै बहुत अधिक है इसलिए हम कहते हैं कि इंसेक्टा या फी हेक्जा पोड़ा जो है इस कंसिर्ड़ एज लार्जेस्ट क्लास ओफ एनिवल किंग्डम ठीक है सीधा सा यहां पर आंसर था कोशन नमर 14 को में डिसकस कर लिया सीधे लीड करते हैं कोशन नमर 15 के दरफ यह क्या किस क्लास से समधित है पहले आपको यह सोचना पड़ेगा कि यह पहले किस फाइलम में है ठीक है पहले आपको संग के बारे में सोचना चीए उसके बाद उसके क्लास के बारे में फिर मेंबर के बारे में सोचना चीए चार ओप्शन दिये हुए है फॉस्ट ओप्शन है क्र नाम होता है आपको बताना है कि चारो उप्शन में से कौन सा उप्शन सही है बिल्कुल स्टेट फॉरवर्ड कोशन है स्कॉलोपेंडरा के बारे में मैं आपको किस क्लास में बताया था आपको मैंने काईलोपोडा क्लास के बारे में बताया जाटे काईलोपोडा में ही यहां पर एक single member के बारे में हमने study किया था वो कौन सा था वो scholopendra सत्पादा था जैसे में यहां पर जो body के अगर parts की बात करते हैं तो यहां पर अगर body parts की बात करें या फिर हम इसी को क्या कह सकते हैं अगर हम इसके segments की बात करें ठीक है उस पे पाए जाने वाले jointed appendages के बारे में आपको special character बताया था, कि यहां पे जो jointed appendages, सहीत उपांग जो यहां पे प्रथम खंड पे पाए जाते हैं, वो किस में modify हो जाते हैं, मैंने का यह modify हो जाते हैं, modification सो करते हैं, किस के अंदर, मैंने का यह modification सो करते हैं, हैं यहां पर पॉजनियर्स क्लो होते हैं मैंकि हंग Ϭाजनम होते हैं इसस tad ॐ इस तरह को चलास का मेंबर होता है का रूपहर का होता है next question question number 16 discuss करते है question number 16 क्या है which of the following animal is called living fossil ठीक है आपसे पूछ रहा है चार option दिये हैं आपसे पूछ रहा है यहाँ पे living fossil जो है मतलब यहाँ पे जीवित जिवास्म की बात करें तो आखिर वो particular कौन सा species आपको इन चारों option में दिख रहा है जिसे जीवित जिवास्म केते हैं चार option है आपके पास कौन से है मैंने का चार option है फर्स्ट option है लिविलस्ट जिवास्म क्या है यहाँ पे यहाँ है यूपेरेगर्स यहाँ पे फोर्थ option दिया हुआ है स्कॉर्पियन चारों बताना है कि आखिर वो कौन सा particular member है वो कौन सा सदश्य है चार option में जिसे क्या कहते है जिसे कहते है जीवित जिवास्म लिविंग फॉसिल किसे कहा जाता है यहाँ पे आपको सीधे ही स्टेट फॉर्वड आंसर पिक करना है मैंने आपको lumulus के बारे में बताया हुआ है lumulus जो है इसे ही क्या कहते है इसे ही हम king crab कहते है मैंने जब आपको orthopoda phylum पढ़ाया था वहाँ पे orthopoda phylum में हमने discuss किया था एक class के बारे में पहले हम यह देखते है living possible मतलब इसे क्या कहते है इसे हिंदी में कहते है जीवीत जिवाश्म कहा जाता है और यह जो living fossil है इसके बारे में मैंने आपको orthopoda phylum में बताया था और orthopoda phylum जो है इसमें कौन से class के बारे में हमने discuss किया था एक class होता है जैसे क्या कहते है mirostomata इसे कहा जाता है mirostomata class जीवीत जाते है मैंने इसी mirostomata class में jumilus आते है और इसी को कहा जाता है king crab जाते हैं जैसे living fossil consider के जाता है लेकिं living fossil इस lumilus के बारे में मैंने एक और point आपको बताया था यहाँ पर अगर respiration की बात करें तो क्या होता है respiration के लिए इसमें respiration के लिए book gills होते हैं क्या होते है book gills होते हैं ठीक है चलो हमने ये question number 16 discuss किया सीधे लीड करते है question number 17 के तरफ question number 17 देखते हैं यहाँ पे question number 16 तक हमें discuss कर लिया next question is question number 17 example of living fossil in the orthroport ठीक है यहाँ पूछ रहा है कि orthroport जो होते हैं उसमें example मतलब यहाँ पे पूछ रहा है कि आखी orthroport का कौन सा ऐसा member है again living fossil पे ही question आ रहा है लेकिन option क्या है option चार option दिये हुए है साइमेक्स ठीक है second option यहाँ पे ट्राइथरस ठीक है और यहाँ पे third option है peripetus और fourth option क्या है यहाँ पे यूपेरगस चीक है यहाँ पे चारों option में से बिलकुल मैं उमीद करता हूँ आपने अपने answer जो है left कर दिया होंगे comment box में सीधा साइस का भी answer है orthropoda में ही मैंने आपको peripetus के बारे में बताया था इसाइक क्लास होता है और यसे कर देदों पेरिपडस के बारे मताया था कि यह क्या होती है मैंने का यह होते हैं क्टिव link होती है क्टि बिंक होते हैं किस्कた बीच में यह की फिर चीक है अलिडा के साथ-साथ हम यहाँ पर इस अं vandaag इनलिडा और ऑठ्रोपोडा की बीच में क्या होते हैं, स्वाइल जिवेत जिवाश्म भी से हम कह सकते हैं, नमर 18 देखते हैं, देखिये, क्या है, पूछ रहा है, कि एक्सक्रिशन इन दो ऑठ्रोपोडा टेक प्लेस भाई, मतलब यहां पे और्थरोपड़ा जो संग होते हैं उसमें जो उचसरजन है एक्सक्रीशन किस से पर्डिकुलर संदस्तना के माद्यम से होता है चार उप्षन दिये वें आपके पास फर्स्ट उप्षन है मेलपीगियन टुब्यूल सकेंड उप्षन है ग्रीन ग्लेंड थर्ड उप्षन है कॉग्जल ग्लेंड और फोर्ट उप्षन है ओल अप्ड़ एबू इन चारों ही उचसरजी संदस्तना को आपको देखना है और ज जल से जल आप सीधे आंसर करें यहां पे डिसकेशन करते हैं सीधे अपन बात करते हैं और फाइलम में पाए जाने वाले एक्स्क्रीशन के लिए जो स्टॉक्चॉर्स होते हैं वह कौन-कौन से होते हैं मैंने आपको मेलपीगियन टुब्यूल के बारे में बताए हुआ इसमें प्रिजन और इसमें बाते हैं इसे इसे मतलब यह जो जो घ्रनती होते हैं इसे कहा जाता है ले इसे अन्टेनरी ग्रेंड भी कहा जाता है और यह जो अन्टेनरी ग्रेंड होते हैं इन उस्डील सवीह쳤र रशना है और इसके साथ अब एक करना है लेकिन अब यहां पते करें इंट यह मिल्म पीघंड टी्बियूल की बात करें तो हम यह कहते हैं मैं तो त्रु पना करके होते हैं उसमें जो यहाँ के लिए पाय जाने वाली संद्रस्त लाकी बात कते हैं वो किया होता है मेल पीग्य Спकॉमय छूँ सबस् corporations this उसमें इसफिधियन गे profile चेश्थ लेंगच सबस्क्राइब सीरे लीड करते है question number 19 के दरफ यहां पर देखिए question number 19 है millipede belong to क्या है millipede जो एक member होता है चार option दिया हुआ है चारों जो है आपको बोच रहा है class की name given है ठीक है आपको बताना है कि किस class का member है यह millipede ठीक है देखिए चार option दिये हुए है चार option को तो है डिपलोपोडा, second option है क्रस्टेशिया, third option है इंसेक्टा और fourth option क्या है एरेकनिडा ठीक है यह है basically डिपलोपोडा, इंसेक्टा, क्रस्टेशिया और एरेकनिडा इन चारों class में बताने हैं आप चारों option में आपको बताने हैं कि millipede जो है वो किस से बिलॉग करता है, देखिए मैंने millipede के बारे में और्थ्रोपोडा फाइलर में बताया था, मैंने किसके बारे में कौन से class को डिसकस किया था मेंने जब हमने यहाँ पे diplopoda को डिसकस किया था तो वहाँ पर ही क्या पढ़ते हैं, यहाँ पर मिलिपीड पढ़ते हैं, मिलिपीड जो है इसी को क्या कहते हैं, इसी को हमने जूलस कहा था ठीक है, और इसके पर्टिकुलर हमने बॉड़ी पार्ट की भी बात की थी, कि बॉड़ी पार्ट में यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर basically head भी present होताई, head भी present होताई, यहाँ पर thorax भी present होताई और thorax के साथ सार यहाँ क्या present होताई मैंने का यहाँ पर abdomen भी क्या होते हैं, present होते हैं, ठीक है, यहाँ पर 4 option में से कौन सा option सही हुआ फिर मैंने का इस question number 19 का मिलिपीड जिसे जूलस भी कहते हैं ये जो है basically इसके लिए सही आंसर कौन सा हुआ ये बिलॉंग करते हैं सम्बंदित होते हैं डिपलोपोडा क्लास से last question question number 20 हम discuss करने वाले हैं कि respiratory organs of the orthopode, orthopoda जो phylum है उसमें हम अगर किसकी बात करें सौशन के लिए आवश्यक अंग या फिर सनस्ताओं की बात करते हैं तो कौन से होते हैं चार option दिये हुए आपके पास first option है gills second option है book gills third option है book lung and tracheal system और fourth option क्या है all of the able ठीक है यहाँ पे चारो option दिये हुए है आप जल से जल मुझे पैचाने की आखिर basically यह जो है इस question में क्या पोच रहा है कौन सा answer आपको लगता है सही है कि मतलब orthopoda phylum में पाए जाने वाले सौशन के लिए जो अंग होते हैं वो कौन से होते हैं चीक है मतलब यह तीनो option ही ठीक है तो हमरा जो answer क्या हो गया मैंने का यह जो fourth answer है basically क्या है यह है all of these मैंने कहा उप्रोक्त सभी जो हैं यह हो गया क्योंकि हम यह जानते हैं gills भी present होते हैं book lung भी present होता है tracheal system भी होते हैं book gills भी present होते हैं मैंने आपको यह कहा था कि especially हम किसकी बात करें especially अगर हम book lung भी ट्रेकियल system की बात करते हैं तो यह किस प्रकार की और थरुपड़ा में पाए जाता है मैंने कहा यह इस थलिये प्रकार की और थरुपड़ा में पाए जाने वाले क्या होते हैं यहां पर प्रकार की जो और थरुपड़ा में पाए जाने वाले जो सवचनिये सनरस्तना है उसे क्या कहते हैं गिल्स कहते हैं लेकिन हमसे तो पूछ रहा है respiratory organ तो यहां पर तो सभी option क्या है ठीक है तो यहां पर basically क्या हो गया मैंने कहा यहां पर fourth option हो गया यहां पर देखिए मैंने आपको previous जितने भी phylum non-cordate के मैंने आपको पढ़ाए उस पे आधायत मैंने 20 questions जो है 20 20 important questions जो है discuss किये ठीक है हमने सभी content के साथ-साथ non-cordate को finish कर लिया और अभी जो हमारा अभी जो theory का part हमने लिया था वो क्या था वो था यहां पर super class species के बारे में मैंने आपको अस्थी में उपास्थी में प्ले को डर्माई इन सभी के कुछे characters बताए थे और अब जो है in the next lecture यहां पर इन दौनों ही तरह के मचलियों के fishes के example हम discuss करेंगे ठीक है तब तक के लिए जय हिन जय राजधानी